नमस्ते साथ्यों भारत सरकार के महत्तो कांग्शी सरकारी योजना प्रधान मंतरी आवास योजना 2024 से संबंधित एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है तो साथ्यों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे भारत सरकार के ग्रामिन विकास मंतरा लेगे द्वारा प्रधान मंतरी आवास योजना 2024 के अंदर कुछ नए अपडेट जो है लाए गए हैं जिसके तहट जितने भी लाभारती इस योजना से संबंधित है और इस योजना का लाब प्राप्त करना चाहते हैं ऐसे सभी लाभारतीयों के लिए बहुत बड़ी जो खुसकबरी है वो भी निकल कर आ चुकी है पूरी जानकरी इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगो जो है स्टे बाई स्टे प्रोवाइड करने वाला हूँ जिसके अंदर सबसे पहले तो जो लाभारती प्रधान मंतरी आवास योजना ग्रामीन या फिर प्रधान मंतरी आवास योजना सहरी के तहत नए आवेदन समर्पित करना चाहते हैं ऐसे लाभारती किस तरीके से इस योजना के लिए आवेदन कर पाएंगे और साथियो कब से ये जो आवेदन की प्रक्रिया है वो सुरू की जाएगी झीके समांधित पूरी जानकरी आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को हत देने वाला हूँ तो वीडियो में अंड तक बने रहीएगा उसी के साथ दोस्टों जो लाभारती इस योजना के ताहत पंजिकरित है और उन्हें दोस्तो काफी दिनों से इस योजना के तहट जो पहली किस्त की रासी है वो उनके खाते में ट्रांसपर नहीं की जारी थी तो सांथियों ऐसे लाभरतियों के खाते में अब जो है पैसे ट्रांसपर किये जाएंगे जिसको लिकर official जानकरी निकल कर आई है पूरी जानकरी मैं इस वीडियो के अंदर मैं आप लोग को clear करूंगा detail में तो वीडियो में end तक बने रहिएगा और end में दोस्तो जो लाभारती इस योजना के तहट अपना पंजिकरन कराए है लेकिन उनका नाम portal के अंदर अभी भी so नहीं हो रहा था ऐसे सभी लाभारतीयों की जो नई list है दोस्तो वो publish की जाएगी और उस list के अंदर सभी लाभारती अपना नाम को check कर पाएंगे उसी के साथ दोस्तों उनका जो house status है उसे भी देख कर पता लगा पाएंगे कि उनको कब तक उनके खाते में जो पैसे हैं वो मिलने वाली है पूरी जानकरी आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को जो है step by step provide करने वाला हूँ तो वीडियो में end तक बने रहिएगा ताकि step by step सारी जानकरी आप सभी को अच्छे से समझ में आ सके तो चली साथ यो वीडियो को सुरू करते हैं उससे पहले आप सभी से request करते हैं अगर हमारे चैनल पर पहली वार आये हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इस प्रकार के कोई भी वीडियो हम कभी भी upload करें तो सबसे पहले जानकरी आपको मिल सके हैं ऐसे लाभारती कब से इस योजना के लिए आविदन कर पाएंगे तो साथ यहां पर अभी जो अपडेट है उसमें यह बताया जा रहा है कि मार्च माह के दूसरे सब्ता से प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीन इबंग प्रधानमंत्री आवास योजना सहरी के अं आविदन को समर्पीत कर पाएंगे और अगर आप सहरी जेतर से हैं तो अपने नगर पालिका के अंदर जो आविदन है उसे समर्पीत कर पाएंगे तो साथ यह तो हो गई आविदन प्रक्रिया को लेकर जो अपडेट निकल कर आई उससे संबंधित जानकरी और मैं आप लोग को यह भी बताना चाहूंगा अगर आप नया आविदन करना चाहते हैं और आपको पता नहीं है कि इस योजना में कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगते हैं कहां पर दोस्तों आपको जो है भेरिफिकेसन यानि की सिगनेचर खराना होता है तो साथ यो आई बटम में एक वीडियो का लिंक मैं आपको दे दूँगा उस वीडियो के अंदर आवश्यक दस्तावेज और प्रक्रिया से संबंधित पूरी जानकरी वहाँ पर दिया गया है तो दोस्तों इस वीडियो को देख लें ताकि पूरी जानकरी आप सभ पहली इंस्टॉल्मेंट दी जाती है भारत सरकार के मिनिस्ट्री अब रूरल डेवलोप्मेंट डिपार्टमेंट के तरफ से वो अभी तक नहीं मिल पाया है तो साथ यो वो पैसे जो है अब लाभारतियों को मिल पाएगा क्योंकि यहां पर बताया गया है कि जितने भी प प्रोफाइल है वो भेरिफाई हो चुका है तो और आपका जो नाम है वो पाटल के अंदर सो हो रहा है तो साथ यो आपको अब पैसे मिलने वाले है क्योंकि दोस्तों सभी लाभारतियों को जो डीटेल्स है वो पाटल में अपडेटेड है और उसी के आधर पर उनके खाते में जो पैसे हैं वो ट्रांसफर की जाएगी प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीन एवंक सहरी दोन उच्छेतर के अंतरगत तो साथियो अब मैं आप लोग को वीडियो के एंड में बताऊंगा कि जितने भी नए लाभारतियों ने अपना आवेदन को समर्पित किया पॉटल के अंदर लेकिन उनका नाम अभी भी पॉटल में सों नहीं हो रहा था जो प्रक्रिया मैं ने बताया था उस प्रक्रिया को फॉलो करके काफी सारे लाभारतियों ने पन्चायत प्रकहंड़ पर या फिर नगरपालिका स्तर पर अपना अवेदन को समर्पित किया थ लेकिन उनका नाम अभी तक पॉटल में नहीं सो हो रहा है और जब तक पॉटल में लाभार्ती का नाम सो नहीं होता है तब तक लाभार्ती registration नमबर के माध्यम से अपने profile को open करके यह पता नहीं लगा सकते हैं कि उनका जो house status है वो अभी क्या है तो साथियों मैं आप लोग को बताना चाहूंगा कि जितने भी लाभार्ती इस योजना के तहत पंजिकरन कराये थे और लाभार्तीयों की verification होने के बाद जितने भी verified लाभार्ती है यानिकी साथियों जो eligible लाभार्ती है जिन्हें इस योजना के तहत लाभ मिलना है ऐसे सभी लाभार्तियों की जो नई लिस्ट है वो एक सबता के अंदर दोस्तो भारत सरकार के aus of rural development department के दोआरा दोस्तो portal के अंदर पॉब्लिस किया जाएगा और दोस्तो portal के अंदर जैसे list publish होगी उसे list के आधार पर जिसरे हुए लाभार्तियों के आधार पर नए financial year के अंदर लाभारतियों के खाते में पैसे ट्रांसपर करड़ी की जो प्रक्रिया है वो सुरू की जाएगी तो साथियों यह है प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामी रेबंग प्रधानमंत्री आवास योजना सहरी दोनों छेतर के लाभारतियों के लिए अगर आप सहरी छेतर से हैं तो दोस्तों आपको जो है Ministry of Housing and Urban Affairs के तरफ से जो लिस्ट पब्लिस की जाएगी पॉटल के अंदर वहाँ पर आपको जो है डीटेल्स चेक करने को मिल जाएगा और आप आवेदन भी उसी पॉटल के अंदर आप लाइन माध्यम से नगरपाली का कार्याले के अंदर जाके कर सकते हैं तो साथियो जानकरी अगर अच्छी लिगी तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप भी इस योजना के तहत आवास का लाब प्राप्त करना चाहते हैं साथियो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले क्योंकि हमारे चैनल पर प्रधान मंत्री आवास योजना ग्रामी नेवग सहरी दोनों चेतर के अंदर जितने भी अपडेट्स आते हैं उससे सम्मंधित जानकरी प्रोवाइड की जाती है तो साथियो गर्जान करें अच्छे लिक्त वीडियो को लाइक करें इस प्रकार के और वी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें धन्दबाद